आज हम लोग यहाँ पर बात करेंगे best design feedback tools के बारे में और clients को कैसे सही तरीके से आप लोगों को इमेजेस भेजनी चाहिए उसके बारे में भी। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं design feedback tools के बारे में। अब ये design feedback tools होते क्या हैं? बेसिकली इन टूल्स का यूज़ यहाँ पे किया जाता है फीडबैक देने के लिए डिज़ाइन के ऊपर। फॉर एग्जांपल यहाँ पर किसी ने अगर मुझे थंबनेल भेजा, मैंने एक डिज़ाइनर को हायर किया कि मेरे आप यूट्यूब के थंबनेल्स बनाओ, उसने यहाँ पर मुझे थंबनेल भेजा है व्हाट्सएप के ऊपर। अब अगर मुझे फीडबैक देना है उसको उस पर्टिकुलर डिज़ाइन के ऊपर, तो फिर यहाँ पर मुझे उस पर काफ़ी सारी उसको डिटेल्स बतानी पड़ेगी कि ये वाला पर्टिकुलर चीज़ है जो मुझे यहाँ पे चेंज करनी है, यहाँ पर चेंज करनी है, तो कम्युनिकेशन यहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। और वहीं पर ही अगर मैं किसी टूल का यूज़ करके उसको फीडबैक देता कि मैंने वहाँ पर कुछ मार्क कर दिया इजीली कि ये पर्टिकुलर चीज़ मुझे पसंद नहीं है, यहाँ पे ये पर्टिकुलर चीज़ चेंज करो, या फिर यहाँ पर ये चीज़ थोड़ी परफेक्ट नहीं लग रही है, तो इस तरीके से यहाँ पर फीडबैक दिया जा सकता है। तो बेसिकली ये आपको फीडबैक देने में और कम्युनिकेशन में भी हेल्प करते हैं ये वाले टूल्स। ना यहाँ पर मैं आपको कुछ टूल्स बताऊंगा जो कि आपको हेल्प करेंगे design feedback लेने के लिए clients से। It also depends कि यहाँ पर आपके clients को क्या चाहिए, बट यहाँ पर एटलीस्ट आपको तो सारे टूल्स को यूज़ करना आना चाहिए एंड then ultimately वो क्लाइंट ही डिसाइड करेगा कि यहाँ पर उसको किस तरीके से कम्युनिकेट करना चाहिए। तो यहाँ पर जो भी मेन टूल्स है मैं उसके बारे में बता देता हूँ, और अगर आपको और डिटेल्ड में जानना है तो फिर आप लोग मेरा डिटेल्ड article जाके पढ़ सकते हैं, वहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा टूल्स भी मिल जाएंगे। सबसे पहला जो टूल है वो है हमारे पास Hightail. Hightail dot com के ऊपर आप लोग जा सकते हैं। इसकी प्राइसिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको फ्री प्लान मिल जाता है, जहाँ पर हंड्रेड एम बी तक की हम लोग फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं और टू जी बी की स्टोरेज लिमिट है। तो इसका फ्री प्लान मुझे यहाँ पर काफ़ी अच्छा लगा है। एंड जैसे ही यहाँ पर हम लोग लॉगिन करते हैं हमें कुछ इस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर हम लोग अपनी स्पेस क्रिएट कर सकते हैं एंड then उसके अंदर यहाँ पर हम लोग हमारी इमेजेस बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर इमेजेस को अपलोड कर सकते हैं बेसिकली। जैसे यहाँ पर मैंने ये वाली इमेज को अपलोड किया है। इसके बाद अगर मुझे इसको क्लाइंट को शेयर करना है तो यहाँ पे मैं जाऊँगा, सेंड वाया कर दूंगा, सेंड वाया लिंक यहाँ पे कर दूंगा एंड then ये वाला लिंक मैं अपने क्लाइंट को भेज सकता हूँ और यहाँ पर मैं सेट कर दूंगा कि वो यहाँ पर कमेंट्स भी कर सकें। इसके बाद जैसे ही क्लाइंट ये वाला लिंक डालेगा उसको इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस दिख जाएगा, जो भी मैंने यहाँ पर इमेजेस उसके साथ में शेयर करी है। एंड then वो इमेजेस को यहाँ पर ऐसे खोल के देख लेगा, उसको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कर लेगा। और यहाँ पर अगर उसको कुछ कॉमेंट करना है, मान लो मुझे कहना है कि ऐड मोर लोगोज here, तो मैं यहाँ पे कर दूंगा, इसको मैंने सेलेक्ट कर दिया, यहाँ पर मैं कमेंट पे चले जाऊंगा ऐड मोर लोगोस। तो इस तरीके से यहाँ पर फीडबैक दिया जा सकता है। पोस्ट पे मैं क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पर एक अपना अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। इससे पहले मैं अगले टूल के ऊपर जाऊँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि यहाँ पर मुझे किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है, जो भी मैं बता रहा हूँ वो मेरी यहाँ पर खुद की पर्सनल ओपिनियंस है। अगला है यहाँ पर हमारे पास Conceptboard. अगर आपको व्हाइट बोर्ड के थ्रू यहाँ पर एक्सप्लेन करना है तो फिर आप लोग यहाँ पे Conceptboard का यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो इनका भी यहाँ पर फ्री प्लान रहता है, अनलिमिटेड यहाँ पर बोर्ड्स हम लोग बना सकते हैं, ऑब्जेक्ट सिर्फ हंड्रेड रख सकते हैं, but it is good. Participant पर बोर्ड भी फिफ्टी है, तो काफ़ी काम हो जाएगा आप लोगों का स्टार्टिंग के लिए इनके फ्री प्लान में भी। तो किस तरह का इंटरफेस है, जैसे यहाँ पर हम लोग लॉगिन करेंगे इस तरह का यहाँ पर हमें इंटरफेस दिखेगा। बोर्ड्स पे जाएंगे तो बोर्ड्स पे यहाँ पर हम लोग हमारी इमेजेस को अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये रहा मेरा बोर्ड, यहाँ पर मैंने एक बोर्ड क्रिएट करके रखा है, थंबनेल और अननेम्ड बोर्ड। थंबनेल के ऊपर यहाँ पर मैं चले जाता हूँ तो यहाँ पर मैंने एक बोर्ड बना के रखा है, उसके ऊपर यहाँ पर मैंने अपनी एक इमेज भी अपलोड कर दी है। तो ये रहा यहाँ पर मेरा बोर्ड, ये मैंने इमेज अपलोड कर दी है। अब अगर मुझे उसको शेयर करना हो किसी क्लाइंट के साथ में तो मैं यहाँ पे शेयर पे क्लिक करूँगा, कॉपी लिंक कर दूंगा। क्लाइंट इंटरफेस की बात करूँ तो जैसे ही वो यहाँ पे लिंक पे क्लिक करेगा उसको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर गेस्ट एक्सेस पे क्लिक कर देंगे एंड then जो भी उनका नाम है वो यहाँ पे डाल देंगे, demo, I agree, access as guest. उसके बाद यहाँ पर वो इमेज यहाँ पर खुल जाएगी और वो फीडबैक भी यहाँ पर दे पाएंगे। ये इमेज मेरी खुल गई है, यहाँ पे ट्यूटोरियल भी आ गया है। तो थोड़ा यहाँ पे टेक्निकल है, मतलब थोड़ा यहाँ पर लगेगा कि यार इतनी सारी चीज़ें क्या आ गई है, बट अगर आपका टेक्निक आपका क्लाइंट थोड़ा बहुत टेक्निकल है तो फिर आप लोग यहाँ पे उनको भेज सकते हो या फिर उनको ट्रेन भी कर सकते हो कि इस तरह से यहाँ पर आप लोग मुझे फीडबैक दे सकते हैं अगर देना चाहो तो। तो इस तरीके से यहाँ पे इमेज खुल जाएगी। या फिर इनफैक्ट अगर आपको दूसरे डिज़ाइनर्स के साथ भी कोलैबोरेट करना हो तो भी Conceptboard काफ़ी अच्छा रहेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मुझे कुछ कमेंट डालना है, अपने डिज़ाइनर को कुछ कमेंट देना है, तो फिर मैं यहाँ पे कमेंट पे क्लिक करूँगा एंड then मुझे कहना है कि आप इसका यहाँ पर साइज़ चेंज करो या फिर change the colour to blue, ठीक है, सेव कर दिया। यहाँ पर मैंने इसको ड्रैग कर दिया, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो पार्ट है यहाँ पर इसका आप लोग चेंज कर दो इसका कलर ब्लू में। तो इस तरीके से फीडबैक दिया जा सकता है Conceptboard के थ्रू। देन है यहाँ पर हमारे पास Invision. Invision एक काफ़ी पॉपुलर टूल है design feedback के लिए, डिज़ाइन कोलैबोरेशन के लिए मेनली। तो जैसे यहाँ पर हम लोग जाते हैं इसके प्राइसिंग के ऊपर, इसका फ्री प्लान भी आता है, हालांकि इसमें कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है। टेन एक्टिव यूज़र्स है जो कि अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ थ्री प्रोटोटाइप्स हैं एंड पब्लिक स्पेसेस यहाँ पर अनलिमिटेड है। अब जैसे ही यहाँ पर आप लोग लॉगिन करोगे तो इस तरह का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखेगा। मैंने यहाँ पर एक ऑलरेडी क्रिएट करके रखा है, तो यहाँ पर मैं चले जाता हूँ एंड ये यहाँ पर मैंने इमेजेस डाल के रखी है इसके ऊपर। एंड देन जैसे ही यहाँ पर हम लोग शेयर पे क्लिक करेंगे, आप लोग यहाँ पे इसको शेयर कर सकते हैं इस लिंक को क्लाइंट को। और जैसे ही यहाँ पर क्लाइंट उस लिंक को खोलेगा उसको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। क्लीन इंटरफेस है, अच्छा है। और अगर उसको यहाँ पर कुछ कमेंट्स देने हों तो यहाँ पर वो कमेंट पे आ जाएगा। कमेंट मोड यहाँ पर मेरा ऑन हो गया। जहाँ पर भी मुझे कमेंट डालना है, फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे डालना है ऐड मोर लोगोज, तो मैं इस तरीके से यहाँ पे कमेंट डाल सकता हूँ, इसको पोस्ट कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे पहले रजिस्टर करना पड़ेगा कमेंट डालने के लिए। अगला मेथड है जिप फाइल्स को ट्रांसफ़र करने के लिए। अगर क्लाइंट्स को जिप फाइल में चाहिए तो फिर आप लोग ट्रेडिशनल मेथड जो रहता है जीमेल का उसका यूज़ कर सकते हो। अगर फाइल्स बड़ी है तो फिर गूगल ड्राइव के थ्रू भेज सकते हो। अगर आपको दोनों नहीं चाहिए तो फिर pCloud ट्रांसफ़र एक अच्छी सर्विस है। यहाँ पर आप लोग अपनी फाइल्स को अपलोड कर सकते हो, फाइव जी बी तक फ्री में भेज सकते हो, उनका ईमेल डाल दो एंड देन मैसेज डाल के उनको यहाँ पे सेंड फाइल्स कर दो। काफ़ी इजीली यहाँ पर जिप फाइल्स आपकी चली जाएगी, अगर बड़ी फाइल्स है वो भी चली जाएगी। और अगर आपकी बहुत ज़्यादा बड़ी फाइल्स है, for example fifteen G B, twenty G B, तो बेस्ट ऑप्शन ये रहता है कि आप लोग किसी Cloud Storage का यूज़ करो, उसमें ये सारी फाइल्स को अपलोड करो एंड देन वो लिंक उनके साथ वहाँ पे शेयर कर दो। बेस्ट Cloud Storage के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। कम फाइल साइज़ के लिए यहाँ पे pCloud का यूज़ कर सकते हो। pCloud ट्रांसफ़र के ऊपर यहाँ पर आपको मेरा डिटेल्ड article भी मिल जाएगा, अगर आपको यूज़ करना है तो जाके चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पर अगर आपको कुछ कॉन्फिडेंशियल फाइल्स को भेजना है, मान लो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड हो सकती है या फिर कुछ सेंसिटिव फाइल्स हो सकती है कॉर्पोरेट्स की, अगर आपको वो सारी चीज़ें सेंड करनी है तो हम लोग नॉर्मल किसी टूल का यूज़ नहीं कर सकते हैं, ना ही उनको जीमेल के ऊपर भेज सकते हैं। यहाँ पर आपको उसको पहले इनक्रिप्ट करना पड़ेगा एंड देन उसके बाद सेंड करना पड़ेगा। तो इस समय यहाँ पर हमारे पास एक सर्विस आती है, that is Tresorit send. आप लोग यहाँ पर Tresorit सेंड का यूज़ कर सकते हैं, आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, सारी फाइल्स आपकी यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल रहेगी। फाइव जी बी तक यहाँ पर आप लोग फ्री में भेज सकते हो। काफ़ी ईजी है, काफ़ी अच्छा है। इसके ऊपर भी मैंने डिटेल्ड article लिखा हुआ है, अगर आप लोगों को कुछ यूज़ करना है तो जाके देख सकते हो। अगला टूल है यहाँ पर हमारे पास ज़ीफ्लो। अगर आपको कोई पेड टूल चाहिए बजट में तो फिर ज़ीफ्लो एक यहाँ पर अच्छा ऑप्शन रहेगा। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये डॉलर नाइन पर मंथ से स्टार्ट होती है। बजट के हिसाब से it is a decent option अगर आपको कोई पेड टूल चाहिए तो बजट में। एंड क्लाइंट को यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आप लोग इमेजेस, पीडीएफ या फिर कुछ भी डिजिटल डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेज सकते हैं फीडबैक लेने के लिए। लास्ट जो टूल है हमारे पास that is frame dot I O. Frame dot I O यहाँ पर वीडियोस के लिए है। अगर आपको वीडियो के ऊपर यहाँ पर फीडबैक चाहिए या फिर कोलैबोरेट करना है वीडियो पर तो फिर आप लोग फ्रेम डॉट आई ओ का यूज़ कर सकते हो। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो इनका भी फ्री प्लान है। यहाँ पर आपको टू जी बी तक की एक्टिव स्टोरेज मिल जाती है। जैसे ही आप, आप लोग लॉगिन करोगे इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आप लोग वीडियोस को अपलोड कर सकते हो एंड देन उसको ईजिली शेयर कर सकते हो दूसरे लोगों के साथ में। क्लाइंट को यहाँ पर वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पर उसको वो प्ले कर सकता है, जैसे मैंने इस वीडियो को यहाँ पर प्ले किया है। और यहाँ पर अगर मुझे कुछ कमेंट लीव करना है तो मैं वो कर सकता हूँ एंड देन यहाँ पर सेंड कर सकता हूँ। लेकिन मुझे अगेन यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालना पड़ेगा एंड देन जो भी पहले फीडबैक दिए हैं वो सब यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे दिख जाएंगे। सो फ्रेम डॉट आई ओ तब आप लोग यूज़ करिए अगर आपको वीडियो के ऊपर फीडबैक चाहिए तो। So at the end it all depends कि clients को यहाँ पर किस तरह से फोटोज़ चाहिए। अगर उनको फीडबैक देना है तो उस तरीके से उनको फोटोज़ भेजिए, अगर उनको व्हाट्सएप पे चाहिए तो व्हाट्सएप पे भेजिए, जिप फाइल चाहिए तो जिप फाइल भेज दो। इट ऑल डिपेंड्स कि उनका कम्युनिकेशन मेथड क्या है, उनके लिए कन्वीनियंट क्या है। डजेंट मैटर यहाँ पर आपको क्या पसंद है, आपको ये फिगर आउट करना पड़ेगा कि उनको क्या अच्छा लगता है। ये वाला वीडियो मैंने इसलिए बनाया ताकि मैं आपको यहाँ पर ऑप्शंस दे सकूं एंड यहाँ पर ये सारे tools आप लोग एक बार यूज़ करके देख लो। At least keep them in your arsenal कि जब भी उसकी रिक्वायरमेंट रहे आप लोग यहाँ पर उसका यूज़ कर सको। बाकी अगर आपको कुछ और बोनस tools भी चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मेरे article का लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाके उसको पढ़ सकते हैं। And that's all for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.